Hello friends, I am Chandana and welcome you to my channel Oureducation. So आज हम पॉलिटी स्टार्ट करने वाले हैं एम लक्ष्मीकांत के बुक से। तो इसके लिए मैंने एम लक्ष्मीकांत की सिक्स्थ एडिशन बुक ले रखी है। ओके, सिक्स्थ एडिशन ये बुक है। तो आपके पास भी अगर ये बुक है तो आप ले लो, नहीं तो फिर आप कहीं भी ऑनलाइन साइट से या किसी भी शॉप से ख़रीद सकते हो। तो हम आज ये स्टार्ट करने वाले हैं। इसमें जो हमारा पार्ट वन है, इसका हमारा जो कंटेंट है आप कंटेंट में देख सकते हो। हमारा पार्ट वन स्टार्ट है कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क, कॉन्स्टिट्यूशनल फ्रेमवर्क और इसमें हमारा फर्स्ट है हिस्टोरिकल बैकग्राउंड। अब ये हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये हमारा दो पार्ट में डिवाइडेड है। फर्स्ट है हमारा कंपनी रूल और सेकंड है हमारा क्राउन रूल। ये सुनने में आप भी सोच रहे हो ये क्या डिफरेंस है। कंपनी रूल और क्राउन रूल में बहुत डिफरेंस है। इस चीज़ को हम इसमें स्टोरी में आगे डिस्कस करेंगे। तो कंपनी रूल का ड्यूरेशन था 1773 से 1858 तक और हमारा क्राउन रूल था 1858 से 1947 तक। ओके, सो हम ये रूल स्टार्ट करने से पहले हम पहले डिस्कस करेंगे थोड़ी सी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जो इसमें दी गई है बुक में। ओके, तो अगर आप इंग्लिश मीडियम से हो या हिंदी मीडियम के हो, आपको इस वीडियो में कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाली, आप आराम से सब कुछ समझ जाओगे। तो प्लीज़ वीडियो स्किप मत करना, ध्यान से इस वीडियो को लास्ट तक देखना। ओके, सो ब्रिटिश हमारे इंडिया में कब आए थे? British came to our India in 1600। 1600 में ब्रिटिश हमारे इंडिया में आए थे in the form of East India Trading Company. वो ईस्ट इंडिया ट्रेडिंग कंपनी के फॉर्म में हमारे कंट्री में आए थे और क्वीन एलिजाबेथ वन की तरफ से उन्हें चार्टर मिला था, तभी वो इंडिया में ट्रेडिंग के लिए आए थे। चार्टर क्या होता है? चार्टर एक राइट होता है, मतलब रिटन स्टेटमेंट आपको दिया जाता है, एक राइट दिया जाता है। तो उन्हें ट्रेडिंग का राइट दिया गया था कि हाँ आप जाओ, आप इंडिया में ट्रेडिंग कर सकते हो। इसके लिए उन्हें राइट मिला था कि आप इंडिया में ट्रेडिंग कर सकते हो और इस राइट को ही रिटन स्टेटमेंट में दिया था क्वीन एलिजाबेथ वन ने और इसे ही हम बोलते हैं चार्टर। तो ईस्ट इंडिया कंपनी को चार्टर दिया गया था इंडिया में ट्रेड करने के लिए। 1600 में ब्रिटिश हमारे इंडिया में आए और इसके बाद फिर 1765, 1765 में कंपनी को दीवानी की राइट्स मिल गई, दीवानी पर राइट्स मिल गई। और दीवानी कहाँ की? बंगाल, बिहार और उड़ीसा। बंगाल, बिहार और उड़ीसा के दीवानी पे ईस्ट इंडिया ट्रेडिंग कंपनी को राइट्स मिल गई। अब ये दीवानी क्या होती है? दीवानी होती है rights over the revenue and civil justice. Means जो टैक्स होते हैं उसकी वसूली वो करना चाहते थे। उन्हें सिर्फ पैसे से मतलब था कि हम रेवेन्यू जो इंडिया में जनरेट होता है इस चीज़ में हम हमारा राज हो, हम वो टैक्स लें, ठीक है। और इस चीज़ के लिए उन्होंने इस पे राइट्स पा लिया। कब? 1765 में ये राइट्स उन्हें मिल गई।
इसके बाद फिर इनका टेरिटोरियल पावर की तरह इनका करियर स्टार्ट हुआ इंडिया में। इंडिया में अब ये एक टेररिस्ट की तरह थे, मतलब अब उनका मेन ये नहीं था कि हाँ किसी को ये करना, हार्म करना, ये वो मेन नहीं, उनका मेन था रेवेन्यू कलेक्ट करना इंडिया से, रेवेन्यू जनरेट करना ज़्यादा से ज़्यादा और पैसे बनाना। बट इसमें ही अगर ज़रूरत पड़े तो फिर वो टेरिटोरियल पावर हो ही जाता है, ठीक है। इसके बाद फिर क्या हुआ, 1858, इन 1858 वेक ऑफ सिपॉय म्यूटिनी। 1858 में सिपॉय म्यूटिनी हुआ। अब ये सिपॉय म्यूटिनी क्या है? Sepoy mutiny, it is the very very famous thing in our history. Means हमारा फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है सिपॉय म्यूटिनी, जिसमें कि हमारे इंडियंस ने ब्रिटिशर्स ईस्ट इंडिया कंपनी के ख़िलाफ़ आवाज़ उठाई, उन्होंने फाइट किया उनके ख़िलाफ़, ओके। और ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है इंडिया में, फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस। वैसे तो इसका रिजल्ट कुछ नहीं निकला, British East India trading company ने फिर भी हमारे इंडिया पे राज कर लिया, बट ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस था। और ये इसलिए हुआ क्योंकि बहुत लोगों को उनके ट्रेडिंग से बहुत प्रॉब्लम्स हो रही थी, फेस करनी हो रही थी, तो इस वजह से उन्होंने ये स्टार्ट किया था सिपॉय म्यूटिनी। ये फर्स्ट वॉर ऑफ इंडिपेंडेंस है। और कब हुआ था ये? 1858 में। ये आपको याद होना चाहिए, आप बुक में इसे मार्क करके रख सकते हो। इसके बाद फिर सिपॉय म्यूटिनी के बाद फिर ब्रिटिश क्राउन। अब जब ईस्ट इंडिया ट्रेडिंग कंपनी इन्हें ट्रेडिंग के राइट्स के लिए बस इंडिया भेजा गया था, ट्रेडिंग के लिए इन्हें राइट्स मिली थी, ओके। जो क्वीन एलिजाबेथ वन ने चार्टर इन्हें प्रोवाइड किया था किस चीज़ के लिए? इन्हें सिर्फ और सिर्फ ट्रेडिंग के लिए प्रोवाइड किया था। बट जब ये इंडिया में आए और फिर इसके बाद धीरे धीरे इन्होंने हर जगह पे कब्जा करना स्टार्ट किया, मीन्स दीवानी पे इन्हें राइट्स मिल गई, तो फिर इनका टेरिटोरियल पावर स्टार्ट हो गया। तो ये सब देखते हुए ब्रिटिश क्राउन इंडिया में आ गए। ब्रिटिश क्राउन ने उसके बाद से फिर इंडिया पे रूल करना स्टार्ट कर दिया। और ये रूल 1858 से ब्रिटिश क्राउन का रूल स्टार्ट हुआ, जो कि 1947 में स्टार्ट ख़त्म हुआ। अभी स्टार्टिंग में हमने डिस्कस किया था दो रूल होती है, कंपनी रूल और एक होती है ब्रिटिश क्राउन रूल। तो इसमें क्या डिफरेंस थी? तो यही है, कंपनी रूल वो ईस्ट इंडिया ट्रेडिंग कंपनी जिस जिन्होंने रूल किया था हमारे इंडिया पे, और उन्हें ट्रेडिंग राइट्स था इंडिया में काम करने का, ओके। और बट अभी जो हमारा उसके बाद जो हमारा अभी जो हम पढ़ रहे हैं पढ़ेंगे इसके बाद कंपनी रूल के बाद, कंपनी रूल कब तक थी? वो हमारी 1773 से 1858 तक थी। फिर 1858 से लेकर 1947 तक हमारा क्राउन रूल चला। अब इस क्राउन रूल में क्या-क्या हुआ और इसके इम्पैक्ट की वजह से ही फिर हमारा 1947 तक, फिर उसके बाद फिर हमारा वॉर वगैरह हुआ और फिर हम इंडिपेंडेंस हुए। ओके, तो तब तक हमारा क्राउन रूल चला और इसके बाद फिर इंडिपेंडेंट होने के बाद फिर उसके बाद फिर 26 अगस्त 1950 को हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना। ओके, मीन्स वो काम आ, मतलब रेगुलेट हुआ। बट ये बन गया था कब? 1946 में ये कॉन्स्टिट्यूशन बन गया था और इसको बनने में बहुत सारी बहुत सारी एक्ट हुई, बहुत सारी चीज़ें हुई है जिनके रेफरेंस के बाद ये इसे कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया गया। तो ये सारी चीज़ें हम बाद में पढ़ेंगे, अभी हम जो बेसिक्स हैं वो पढ़ रहे हैं, ठीक है। तो इसके बाद फिर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बना, 1946 में कॉन्स्टिट्यूशन बन चुका था और 1958 में ये रेगुलेट हुआ। 26 जनवरी 1950 में ये कॉन्स्टिट्यूशन रेगुलेट हुआ हमारे इंडिया में। और इसके बाद से फिर अब हम डिस्कस करेंगे अपने में कि ये कंपनी रूल और क्राउन रूल ये क्या था और इसके बीच में क्या हुआ। तो अभी जो हम अपने नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे ये टॉपिक क्लियरली, ताकि ये वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो और आप बोर ना हो। तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे और उसमें फिर हम डिस्कस करेंगे जो हमारी एक्ट हुई थी उस एक्ट के फीचर्स क्या थे, कैसे ये हुआ, क्यों हुआ, उस एक्ट के तहत क्या-क्या स्टेप्स लिए गए ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के तरफ से। ओके, तो ये सारी चीज़ें हम डिस्कस करने वाले हैं। सो आप हमारे चैनल पे बने रहे एंड अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ जल्दी से जल्दी जाकर सब्सक्राइब कर दें। ओके, तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको ऑनलाइन मॉक टेस्ट चाहिए हो तो फिर आप प्लूटस आई ए एस से मॉक टेस्ट ले सकते हो, बहुत ही बेस्ट वहाँ पे आपको प्रोवाइडेड है। साथ ही साथ अगर आपको कन्फ्यूज़न है कि कौन सी कोचिंग ज्वाइन करनी है तो आप एक बार द हिंदू जोन में जाकर काउंसलिंग सेशन ले सकते हो, आपको बहुत ही हेल्पफुल होती है वो। ओके, और साथ ही साथ दोस्तों अगर आप नोट्स चाहते हो और बेस्ट studymaterial चाहते हो और बहुत ही कम प्राइस में, तो आपके लिए सबसे बेस्ट है ऑनलाइन खान मार्केट। आप वहाँ जाकर बेस्ट और चीपेस्ट नोट्स ले सकते हो। ओके, तो फिर मिलते हैं हम हमारे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू।